जब भी आपका मन करे कुछ अलग और कुछ चटपटा खाने का तो बेसन और पोहा से बनी ये वाली रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। इसे बनाना बहुत आसान है, साथ ही आपको बहुत पसंद आएगी। तो चलिए हमारी आज की रेसिपी शुरू कर लेते हैं। तो ये नाश्ता बनाने के लिए मैंने एक कप पोहा लिया है और साथ ही एक कप मैंने बेसन लिया है। अब एक पैन लेंगे और पैन में इन दोनों चीज़ों को एक साथ हमें डाल देना है। अब लो मीडियम फ्लेम पर इसको हम लगभग दो से तीन मिनट के लिए भूनेंगे ताकि बेसन का कच्चापन दूर हो जाए। तो यहाँ मैंने बेसन और पोहा को दो तीन मिनट के लिए भून लिया है। बेसन में से भीनी भीनी खुशबू आने लग गई है। अब गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसको ठंडा होने देंगे। जब बेसन और पोहा थोड़ा ठंडा हो जाए तो इसको ग्राइंडर जार के अंदर डालेंगे और इसको हमें बारीक पीस लेना है। तो यहाँ देखिए बेसन और पोहा को मैंने अच्छे से पीस लिया है। अब उसी पैन में मैं दो चम्मच तेल ले रही हूँ। तेल गर्म होने पर इसके अंदर एक छोटा चम्मच जीरा डालेंगे। थोड़ी सी हींग ऐड करेंगे। दो प्याज डाल देंगे बारीक काट कर। दो हरी मिर्च डालेंगे। थोड़ी सी करी लीव्स डालेंगे। अब प्याज को हमें भूनना है। प्याज को हम तब तक भूनेंगे जब तक इसका जो कलर है वो लाइट ब्राउन हो जाए। तो यहाँ देखिए प्याज हमारा बिल्कुल अच्छे से भुन चुका है। अब इसमें मैं डाल रही हूँ एक छोटा चम्मच नमक, एक चौथाई छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटा चम्मच चाट मसाला डालेंगे। सभी मसालों को मिक्स करते हुए हल्का सा इन्हें भून लेंगे और गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो रखना है ताकि मसाला जले नहीं। तो बस 10-15 सेकंड के लिए मसाले को हमें हल्का सा भून लेना है। मसाला थोड़ा भून गया है तो अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ तीन मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू। आलू को मसाले में अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसको स्पैचुला की हेल्प से अच्छे से मैश कर लें। यहाँ पर आप टेस्ट कर लें, अगर नमक आपको थोड़ा कम लगे तो नमक और इसमें ऐड कर लें। वैसे हमने शुरुआत में ही इसमें अच्छा खासा नमक डाला था तो नमक डालने की फिर ज़रूरत नहीं पड़ती। अगर फिर भी आपको कम लगता है तो थोड़ा सा नमक और इसमें ऐड कर सकते हैं आप। तो मसाला हमारा पक चुका है, गैस की फ्लेम को मैंने बंद कर दिया है और मसाले को एक मिक्सिंग बोल के अंदर ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब मसाले को बिल्कुल अच्छे से हमें ठंडा होने देना है। आलू का मसाला जब एकदम ठंडा हो जाए तो इसके अंदर पिसा हुआ बेसन और पोहा डालेंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे सभी चीज़ों को और मिक्स करते हुए इसका हमें एक डो तैयार करना है। इसमें पानी ऐड करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं रहेगी क्योंकि आलू का जो मसाला है वो बिल्कुल अच्छे से मॉइस्ट है। तो जैसे ही हम बेसन इसके अंदर मिक्स करेंगे ये अपने आप एक डो फॉर्म में आ जाएगा।
तो यहाँ देखिए एकदम सॉफ्ट डो तैयार हो गया है। अब हम हाथ को तेल से थोड़ा सा ग्रीस करेंगे और थोड़ा थोड़ा हिस्सा तोड़ते हुए मसाले में से और इसको हम शेप देंगे। मैं यहाँ पर इसको ओवल शेप दे रही हूँ। आप चाहें तो इसको गोल शेप दे सकते हैं, चाहे तो इसकी टिक्की बना सकते हैं। तो सभी पीसेस को हमें इसी तरीके से तैयार कर लेना है। तो सारे पीसेस मैंने तैयार कर लिए हैं। अब एक बोल के अंदर मैं ले रही हूँ दो चम्मच कॉर्नफ्लावर और इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसका हमें घोल तैयार करना है, एक स्लरी तैयार करनी है। तो बिल्कुल लम्प फ्री घोल हम तैयार करेंगे, गांठें बिल्कुल भी नहीं रहनी चाहिए इस घोल के अंदर और थोड़ा पतला घोल हमें तैयार करना है। तो यहाँ देखिए घोल मैंने तैयार कर लिया है। अब ये जो पीसेस हमने बनाए हैं पोहा बेसन से, इसको डिप करेंगे घोल के अंदर और बस अब इसको हम तेल में फ्राई कर लेंगे। तो तेल यहाँ पर मैंने ऑलरेडी गर्म करने के लिए रखा हुआ था। तो लो मीडियम फ्लेम पर तेल में इसको क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लें। मैदा के घोल की वजह से इसकी जो ऊपर की लेयर है वो एकदम क्रिस्पी बनेगी और अंदर से एकदम सॉफ्ट बनेगा। तो इसको साइड चेंज करते हुए, उलटते पलटते हुए बिल्कुल अच्छे से क्रिस्पी होने तक हमें फ्राई कर लेना है। तो यहाँ देखिए बिल्कुल अच्छे से फ्राई हो गए हैं, इनका कलर गोल्डन हो चुका है, ऊपर की लेयर एकदम क्रिस्पी हो चुकी है। तो बस अब इनको तेल से बाहर निकाल लेंगे टिश्यू पेपर के ऊपर, ताकि जो भी एक्सेस ऑयल है वो टिश्यू पेपर अब्जॉर्ब कर ले। और गर्मा गर्म नाश्ते को आप सर्व करें टमाटो केचप के साथ में। और ये एकदम क्रिस्पी बनते हैं, ये देखिए बाहर से एकदम क्रिस्पी हैं और अंदर से एकदम सॉफ्ट हैं। और बहुत आसान रेसिपी है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा इसको। और आपको अगर आज की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। चैनल पर नए हैं तो ज़रूर से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं किसी नई रेसिपी के साथ में इसी चैनल पे। तब तक के लिए bye, stay connected, happy cooking.